आज के इस क्लास में आप सब लोग का स्वागत है। आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं इंग्लिश 100 मार्क्स के एक और चैप्टर के बारे में। देखिए, हम लोग macavity the mystery cat के समरी को देख चुके थे, सारांश को बहुत अच्छे से समझ चुके थे। बारी थी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की, तो आइए इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को भी बहुत ही अच्छे से देख लेते हैं। इस चैप्टर में मेनली जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है ना, एक भी ऑब्जेक्टिव में आपको कहीं से जरा सा भी डाउट नहीं होने वाली है। तो आप बस आपको ये क्लास को पूरी अच्छे से देखनी है। जितने भी ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर से आ सकती है, पॉसिबल जितने भी क्वेश्चंस है, वो सारे क्वेश्चंस इसमें पिक किया गया है। हर एक क्वेश्चन आपको इसमें कवर करवा दी जाएगी। बस आपका काम है अच्छे से इस क्लास को देखना, हर एक क्वेश्चन को समझना। जहां से भी कोई भी दिक्कत हो वो आप हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको अच्छे से समझाते हुए चलेंगे और प्रॉपरली हिंदी में बताते हुए चलेंगे हर क्वेश्चन का मतलब, ताकि आपको इंग्लिश से प्रॉब्लम जो अगर होगी ना, तब भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोग को बेहद ही क्लास पसंद आएगी। ऑब्वियसली अगर पसंद आएगी तो इस क्लास को लाइक कर सकते हैं और साथ ही साथ चैनल से जुड़े रहिएगा, उसके लिए सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियोस और भी आपको देखने को मिलते रहे। ठीक है, तो मैक्सिमम आप लोग सब्सक्राइब कर लिए होंगे। अब चलिए यहाँ पे इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखना शुरू करते हैं। बाकी सब लोग आप लोग आ चुके होंगे ऑब्वियसली, और थोड़ा बहुत शेयर कर लीजिए ताकि और सारे लोग आ जाएंगे। ठीक है, शेयर कर लीजिए और जल्दी से सब लोग आ जाएंगे और क्लास को हम जस्ट स्टार्ट कर देंगे। ओके, देखो अपने लोग आज यहाँ पे देखने वाले हैं क्या चीज के बारे में, macavity the mystery cat. ये जो बिल्ली है मैकाविटी, इसके बारे में यहाँ पे ये जो चैप्टर है ना, मतलब टी.एस. एलियट जी जो चैप्टर लिखे हैं, ठीक है, उसके बारे में लिखने वाले, पढ़ने वाले हैं। ठीक है, मैकाविटी जो बिल्ली का नाम है वो उसको मिस्ट्री कैट कहा जाता है, उसको रहस्यमयी बिल्ली कहा जाता है। इतना शातिर बिल्ली है ना ये मैकाविटी, बहुत ही शातिर सा बिल्ली है, बहुत ही खतरनाक बिल्ली है। ठीक है, तो बेसिकली इनको नेपोलियन भी बोलते हैं। ठीक है, लेखक इनको नेपोलियन भी बोलते हैं और बहुत सारा चीज इसके पास है, हिडन पॉ है और बहुत सारा चीज है। उसके बारे में आप चैप्टर में, आप समरी में देखे ही होंगे और साथ ही साथ अभी ऑब्जेक्टिव में भी आपका बहुत सारा चीज क्लियर हो जाने वाली है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 7 है पोएट्री सेक्शन का, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस यानी एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस। और हम लोग के पास यहाँ पे वेरी फर्स्ट क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन अपने सामने आपके सामने रखते हैं और आप लोग इसका जवाब जल्दी से कमेंट सेक्शन में दीजिएगा।
ठीक है, आ जाओ फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में हमें दीजिए। क्वेश्चन हमारे पास है, क्वेश्चन हमारे पास क्या है, क्वेश्चन हमारे पास इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है Macavity the mystery cat has been composed by, ठीक है, Macavity the mystery cat किसके द्वारा कंपोज्ड किया गया, किसके द्वारा लिखा गया है, ठीक है, Macavity the mystery cat इसको कौन लिखे हैं, ठीक है। तो अपने सामने सवाल यही है, है ना, कि यहाँ पे ये जो मैकाविटी जो है, मैकाविटी ये जो Macavity the mystery cat है इसको कौन लिखे हैं, इसको लिखे हैं टीएस इलियट साहब, ठीक है, टीएस इलियट जी यहाँ पे लिखे हैं इस चैप्टर को, ठीक है। तो राइट आंसर अपने पास क्या हो जाएगी, राइट आंसर अपने पास ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाने वाली है, ठीक है, option number A right answer. आप लोग ये जवाब दिए हैं तो आप लोग का करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगला सवाल पे बढ़ते हैं और यहाँ पे जवाब बहुत सारे लोग जैसे कि दिए हैं, जैसे कि मोहन ए यहाँ पे बताए हैं, Aaradhya Macavity the mystery cat has been composed by T S Eliot, बिल्कुल सही। संतोष ए बताए हैं, निरंजन टीएस इलियट, उसके बाद यहाँ पे कॉमर्स पॉइंट 1 ए बता रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे निक्की ए बता रहे हैं, चलिए ओके, चलो ठीक है, ओके, आप लोग का ऐसे ही जवाब आप लोग का आना चाहिए। और चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, सो इसमें जो है जो लोग ए जवाब दिए थे बिल्कुल आप लोग का आंसर करेक्ट हो जाएगी। और हम लोग यहाँ पे इसी के साथ दूसरे क्वेश्चन में बढ़ते हैं, ठीक है। Macavity the mystery cat जो है कंपोज किया गया है टीएस इलियट जी के द्वारा, option number A correct answer. दूसरा क्वेश्चन हमारे पास सामने है, मैकाविटी is a dash, ठीक है, Macavity is a dash, Macavity क्या है, एक जो है एक ये डल बिल्ली है यानी एक सुस्त बिल्ली है, या एक हिडन कैट है मतलब छुपा रुस्तम बिल्ली है, या फिर बोल सकते हैं कि ब्यूटीफुल कैट है यानी एक सुंदर बिल्ली है, या फिर मिस्ट्री कैट है यानी एक रहस्यमयी बिल्ली है। तो मैकाविटी क्या है, देखो ये सब सवाल आ सकते हैं, आपको लग रहा होगा आसान है, लेकिन देखो ऑब्वियसली चैप्टर से ही सवाल देंगे और चैप्टर्स में ये क्वेश्चंस बनती है, ठीक है, तो ये सब क्वेश्चंस देखनी होगी ऑब्वियसली। तो मैकाविटी क्या है, तो मैकाविटी जो है अगर आप लोग जवाब दिए हैं ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, तो आप लोग का आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही, ठीक है। मैकाविटी क्या है, एक मिस्ट्री कैट है, चैप्टर का नाम में ही देखो ना, Macavity the mystery cat, इसको लिखे हैं टीएस इलियट जी, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे अपने पास करेक्ट आंसर हो जाने वाली है, सही है। दो का ये अगर आप लोग दिए हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर। लास्ट में बताइएगा कितना आप लोग सही कर पाते हैं, वो आप हमें लास्ट में जरूर से बताइएगा। चलते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें है Macavity breaks every human law and he is called a dash paw, ठीक है। मैकाविटी जो है हर मानवीय जितने भी नियम है, ठीक है, Macavity breaks every human law, ठीक है। मैकाविटी जो बिल्ली है, मैकाविटी जो बिल्ली का नाम है, ठीक है, मैकाविटी वो क्या करता है, हर मनुष्य के बनाए हुए नियम को तोड़ता है, ठीक है, और and he is called a dash paw, और वो क्या कहलाता है, ठीक है, कैसा पंजा वाला वो कहलाता है।
Macavity, तो ये आपको बतानी है, बोलिए जल्दी से। चलो, तो वो कैसे पंजा वाला कहलाता है? Macavity breaks every human law and he is called a hidden paw, ठीक है, उसके पास एक छुपा हुआ जो है क्या है, पंजाबी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे अपने पास करेक्ट आंसर हो जाने वाली है, ठीक है। चलो, दो का आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल हम लोग के सामने है, T.S. Eliot was born in dash and died in dash। मतलब टी.एस. इलियट जी का दो सवाल यहाँ पे है, एक ही सवाल में पूछा गया है। इनका जन्म कब होता है, दूसरा इनका यहाँ पे है निधन कब होता है, ठीक है। जन्म कब होता है और निधन कब होता है, ये सवाल है, इसका आंसर आप लोग को देनी है, ठीक है। हर राइटर का जन्म और निधन कब हुआ है ये आपको बहुत अच्छे से जानना है। एक स्टूडेंट बोल रहे हैं सर वो बिल्ला है, बिल्कुल देखो वो कैट जो है ना वो मेल वर्जन है, ठीक है, वो मेल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जैसे बिल्ली बोल रहे हैं, आप उसका मेल समझ लो, ठीक है। तो ये है, अब आप उसको बिल्ला बोलो या बिल्ली बोलो, बात बराबर है, मतलब बेसिकली मेल वर्जन है, ठीक है। बहुत ही शातिर है बिल्ली। और यहाँ पे चलिए सब लोग अपने जवाब यहाँ पे ए बता रहे हैं ना, सब लोग यहाँ पे जवाब जो बता रहे हैं अपने लोग के सामने कमेंट सेक्शन में, तो वो बता रहे हैं ए। और बिल्कुल यहाँ पे इनका जन्म जो हुआ था वो हुआ था 1888 को, ठीक है, 1888 को, और निधन जो हुआ था 1965 को, ठीक है, 1965 को। टी.एस. इलियट जी का किनका हुआ था, टी.एस., ठीक है, टी.एस. इलियट, ठीक है, टी.एस. इलियट जी का यहाँ पे जन्म 1888 में और निधन 1965 में, ठीक है। चलते हैं अगला सवाल पे बढ़ते हैं, पांचवा सवाल पे। और 5 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, Macavity is the bafflement perplexity of dash, ठीक है, मतलब Macavity is bafflement of dash, ठीक है। यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगी ये आपको बतानी है, जल्दी से आप लोग बताइए तो, ठीक है, जल्दी से आप लोग यहाँ पे बताइए तो क्या हो जाएगी आंसर, जल्दी से बताइए।
तो अपने पास आंसर क्या हो जाएगी? देखो ये जो है ना मतलब व्याकुल करके किसको बेसिकली रखा हुआ था, तो यहाँ पे आंसर अपने पास हो जाएगा स्कॉटलैंड यार्ड। स्कॉटलैंड यार्ड है क्या आखिर, आखिर ये है क्या? ये जो है ना लंदन का पुलिस का हेडक्वार्टर है, ठीक है, लंदन का पुलिस का हेडक्वार्टर है, ठीक है, स्कॉटलैंड यार्ड। चलते अगला बढ़ते हैं 6 नंबर क्वेश्चन। 6 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोला जा रहा है? 6 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोला जा रहा है? चलिए पढ़िए जल्दी से और जल्दी से जवाब दीजिए। 6 number question, dash is a master criminal monster of depravity, ठीक है, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? बेसिकली कौन जो है बोल सकते हैं राक्षस है, ठीक है, कौन जो है क्रिमिनलों का एक तरीके से राक्षस है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या हो जाएगा, किसके बारे में बात किया जा रहा है? ये मतलब उसका करतूत बताया जा रहा है बिल्ली का, macavity का। तो option number A correct answer हो जाने वाली है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगी। चलिए अगले सवाल में बढ़ते हैं, 7 नंबर क्वेश्चन पे, 7वां नंबर क्वेश्चन में बढ़ते हैं। और इस क्वेश्चन में यहाँ पे है when you think he is half asleep he is wide dash, ठीक है, when you think, जब तुम सोचते हो, he is half asleep, जब वो आधा सो रही होती है, ठीक है, तब he is half asleep he is wide, जब तुम सोचते हो कि वो आधा आधा सो रही है तो वो उस समय वो क्या कर रही होती है, he is wide, तब वो क्या कर रहा होता है, वाइड अवेक, ठीक है, तब वो आधा मतलब वो क्या हो रहा था, पूरा पूर्ण रूप से वो जगा हुआ होता है, ठीक है, तब वो क्या होता है, पूर्ण रूप से वो जगा हुआ होता है। अगला सवाल हमारे पास सामने है, Macavity is full of dash and suavity, ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? Macavity क्या चीज से भरा हुआ था? Macavity पावर से भरा हुआ था या सैडनेस से? नहीं, वो डेसिटफुलनेस से भरा हुआ था, डेसिट से भरा हुआ था, मतलब छल से वो भरा हुआ था। क्या कौन? Macavity जो है ये बहुत ज्यादा छल से भरा हुआ था। Macavity के अंदर बहुत सारा छल था, वो हर हमेशा जो है धोखा देने वाला काम करता था बिल्ला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला यहाँ पे dash is a ginger cat और टॉल एंड थिन, ठीक है, कौन जो है एकदम अदरक के कलर के रंग का बिल्ली था, ठीक है, बिल्ला था, और साथ ही साथ जो लंबा था और पतला भी था, ठीक है, तो वो कौन था? तो बिल्कुल यहाँ पे अपने पास रॉबिन का बात हो रहा है, नहीं हो रहा है, टॉमी का बात हो रहा है, नहीं हो रहा था, तो यहाँ पे Macavity का चर्चा हो रहा है। तो ऑप्शन नंबर अपने पास सी जो भी जवाब दिए बिल्कुल आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी आंसर यहाँ पे राइट हो जाने वाली है, ठीक।
चलते हैं आगे बढ़ते हैं, 9 के बाद अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, 10 नंबर पे, ठीक है। 10 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। 10 नंबर क्वेश्चन पे अपने पास क्या बोला जा रहा है, 10 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे बोला जा रहा है who described a mystery cat Macavity, मतलब कौन वर्णन किए हैं, डिस्क्राइब वर्णन किए हैं मिस्ट्री कैट मैकाविटी के बारे में, रहस्यमयी बिल्ली मैकाविटी के बारे में कौन डिस्क्राइब किए, वर्णन किए हैं। WH Auden नहीं तो DS Lawrence नहीं तो ये तो स्नेक लिखे थे, के एन दारूवाला नहीं, फायरेम लिखे थे, TS Eliot यहाँ पे हो जाएगा, बिल्कुल यहाँ पे ये हो जाएंगे, ये लिखे थे macavity the mystery cat, यही वर्णन किए। तो ऑप्शन नंबर अपने पास बी करेक्ट आंसर हो जाने वाली है। और यहाँ पे 10 नंबर क्वेश्चन का जवाब कौन कौन लोग दिए हैं, बिल्कुल यहाँ पे श्रुति बी बताए हैं, यस सी बता रहे हैं, पुष्पा यहाँ पे TS Eliot, okay. उसके बाद यहाँ पे मानू कुमार 9 बता रहे हैं, फिलहाल सी 10 देख रहे हैं, ठीक है। रेनू यहाँ पे सी बताए हैं, राकेश ए, आकृति बी, ओके चलो ठीक है। आप लोग अपना अपना जवाब इसी तरीके से दीजिए, लेकिन कोशिश करिए थोड़ा सा सही जवाब देने का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे जितने लोग दिए हैं उनका राइट आंसर हो जाने वाली है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 11 नंबर क्वेश्चन पे। 11 नंबर क्वेश्चन है the poet calls Macavity, compares Macavity to, ठीक है। पोएट जो है मैकाविटी को क्या कहे हैं, मैकाविटी को क्या चीज से तुलना किए हैं बेसिकली, ठीक है। मैकाविटी को तुलना किससे किए, कंपेयर किससे किए थे, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे वो नेपोलियन से तुलना किए थे, ठीक है। वो इसको नेपोलियन बोलते हैं, ये मैकाविटी को, बिल्ला को ये जो है नेपोलियन बोलते हैं। Option number D correct answer. अगला सवाल अपने पास सामने है, dash is called a hidden paw and breaks every law. कौन किसके पास जो है मतलब एक तो पंजा छुपा हुआ वाला है, मतलब उसका छुपा हुआ पंजा उसके पास है, और साथ ही साथ वो हर हमेशा हर नियम कानून को तोड़ता है। तो कौन, किसके बारे में बात हो रही है बताओ जल्दी से। तो देखिए एक ही है पूरे अपना इंग्लिश के बुक में जो कि मतलब तबाही मचा के रखा हो, वो है मैकाविटी, ठीक है। मैकाविटी ऐसा करता है वो बिल्ला जो है, बिल्ली जो है, ठीक है। ऑप्शन नंबर अपने पास एक करेक्ट आंसर हो जाने वाली है। आगे बढ़ते हैं, Whose whiskers are uncombed and coat is dirty, eyes are sunken, ठीक है। कौन जो था बेसिकली उसका जो है दाढ़ी जो था, ठीक है, उसका दाढ़ी जो था वो क्या था, वो बिना कॉम्ब किया हुआ था, ठीक है, अनकॉम्ब्ड, ठीक है। कॉम्ब का मतलब आप समझ रहे हो कंघी किया हुआ, ठीक है, बिना कंघी किया हुआ यानी अनकॉम्ब्ड, जिसका दाढ़ी जो है बिना कॉम्ब किया हुआ था। और कोट जो था, कोट क्या था, कोट जो था वो डर्टी था, गंदा था, और आई जो था, आंख जो था वो क्या था, सनकेन था, यानी धसा हुआ था। तो ये किसके बारे में बात हो रही है, तो देखो एक ही तो अपना है ना, एक ही तो है, कौन, मैकाविटी यानी बिल्ली जो है अपना, यही। इसका आंख तो सबसे पहला धसा हुआ है, साथ ही साथ इसका जो दाढ़ी जो था बिल्ली का वो बिना कॉम्ब किया हुआ कंघी का है, और कोट जो है उसका डर्टी है, ठीक है, गंदा हो चुका है, कपड़ा उसका गंदा हो चुका है। तो ये बिल्ली के बारे में बोला जा रहा है मैकाविटी का।
अगले सवाल पर जाते हैं, मैकाविटी स्वेज यानी moves like a dash. Macavity किस तरीके से चलता है, मैकाविटी कैसे चलता है, ठीक है, मैकाविटी कैसे चलता है यहाँ पे सवाल है। तो वो बिल्कुल कैसे चलता है, वो स्नेक के समान चलता है, जैसे सांप चलता है, एकदम चुपके चुपके से कहीं से निकलता है। जैसे आपके घर में या आस पड़ोस जैसे आप बिल्ली देखते होंगे कितना सावधानी से वो ऐसे ऐसे धीरे धीरे करके निकलता है कि किसी को कानों कान खबर नहीं लगे, है ना। सर कितना क्वेश्चन है, मेरा डाटा क्योंकि खत्म हो गया। देखो आप जो है आप लोग आप जो आदत बना लो, सिंपल सी बात है डाटा को बचा के रखने का, क्योंकि अब डेली क्लास होने वाली है। सिंपल सी बात है 7 बजे शाम से अब तो डेली क्लास है, तो डेली आनी है 7 बजे शाम में, तो डाटा ऑब्वियसली आप बचा के रखो। अब देखो एग्जाम में कम समय बाकी है और ऐसे में आप डाटा इधर उधर बर्बाद करने से अच्छा है कि अब आप सही जगह पे इस्तेमाल करो उसको, जहां पे आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बहुत हेल्प मिले। ये सब चीज़ क्या है, आप थोड़ा थोड़ा अपना समय इन्वेस्ट कर रहे हो इधर अपने समय में से, और इससे क्या हो रहा है, आप बहुत कुछ आपको सीखने को मिल रहा है। एक एक क्लास में आपका एक एक चैप्टर क्लियर होता है। नहीं तो सही बताए, आज से अगर 3-4 साल पहले आप जाओगे ना, तो यही एक एक चैप्टर को कंप्लीट करने में 3-3 दिन, 4-4 दिन, 5-5 दिन लगता था, है ना। आज तो ये ऑनलाइन का जमाना है कि आपका एक एक दिन में एक एक चैप्टर कंप्लीट होता है, वो भी अच्छे से विथ उतना तगड़ा सा कंसेप्ट के साथ हर जगह पे अच्छे से हिंदी बताया जाता है। सिर्फ हमारे ही नहीं बल्कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि बहुत अच्छे से तैयारी करवा रहे हैं और बहुत अच्छा भी लगता है वो सब देख के। मतलब आज से सिंपल सी बात है, आज सोचो ना, जब हम लोग पढ़ रहे थे या फिर आज से आप 5-6 साल पहले जाओ तो ये सब उतना तगड़ा नहीं था पहले, ठीक है। तो पहले बस टीचर पे डिपेंडेंट होते थे कि सर बता देंगे, कुछ बता देंगे, और वहां से कुछ अगर हेल्प नहीं मिलता था या फिर उनका कंसेप्ट समझ में नहीं आया तो स्टूडेंट के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता था। अभी तो ऑप्शन है ना कि मतलब उस अगर ऑफलाइन में पढ़ रहे हैं तो वहां पे टीचर का नहीं समझ में आया, ऑनलाइन में आया, यहाँ पे कोई एक लेक्चर चला के देख लिया और यहाँ पे समझ में आ गया, कितनी अच्छी बात है, है ना। तो मतलब ये सब चीज अब आया है, तो इस सब चीज पे बेनिफिट उठाओ और सिंपल सी बात है अपना डाटा बचा के रखा करो, डेली आके क्लास किया करो इस समय पे 7 बजे में। मैकाविटी बिल्कुल स्नेक की तरह चलता था। और आगे यहाँ पे अगला सवाल है अपने पास, अगला सवाल अपने पास है, when the police reach the scene of crime dash, ठीक है, जब पुलिस जो है क्राइम के जगह पे पहुंचता था, जहां पे क्राइम हो चुका रहता था, वहां से क्या होता था, ठीक है, अपने पास सवाल ये है, वहां पे क्राइम क्या हुआ हो चुका रहता था। ओके बिल्कुल, आप सिर्फ ऑनलाइन भी अगर करते हैं कोई बुरी बात नहीं, आप सिर्फ ऑनलाइन में बहुत सारे बच्चे हैं जो सिर्फ ऑनलाइन ही पढ़ के अपना अच्छा मार्क्स लाए भी हैं, ये सब चीज तो है ही। ओके चलो आगे बढ़ते हैं।
चलो, जब पुलिस जो है क्राइम के सीन पे पहुंचता है तब क्या होता है, macavity वहां पे रहता है? नहीं। macavity वहां पे रेस्ट कर रहा होता है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। macavity वहां से फरार हो जाता है। Macavity disappear from there, Macavity वहां से डिसअपियर हो जाता है, वहां पे रहता ही नहीं है। It is not और नेवर फाउंड there, और macavity कभी वहां नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो मैं जब भी पुलिस आता है तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, ए ऑप्शन हो जाएगा, macavity वहां से फरार रहता है। यानी स्कॉटलैंड यार्ड जो है ना, मतलब एक तरीके से तंग करके रख दिया था ये बिल ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल में बढ़ते हैं। अगला सवाल अपने पास है, who breaks और डेफी the law, ठीक है। कौन जो है लॉ को तोड़ता था, नियम जितना भी था उसका उल्लंघन करता था, ठीक है। कौन करता था ये? तो रॉबिन करता था, जूलिया करता था? नहीं, ये macavity का काम है, सिर्फ ये macavity ऐसा कर सकता है, उसी में इतना दम है, है ना। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगी। आगे चलते हैं, 17 नंबर क्वेश्चन बढ़ते हैं, 17 नंबर क्वेश्चन पे, और इस क्वेश्चन में यहाँ पे है Macavity takes rest 1 mile away from the crime place और he is dash in doing complicated long division sums, ठीक है। मतलब यहाँ पे सवाल देखो बहुत ही आसान है, आपको लगेगा कि बहुत हार्ड है इसका मीनिंग समझना, देखो कितना आसान है। सवाल देखो यहाँ पे क्या है सवाल, सबसे पहले सवाल समझ आओगे ना, आंसर आराम से दे दोगे, ठीक है, रटने की जरूरत ही नहीं है, आप बस सवाल को देखो ध्यान से। macavity टेक्स, macavity जो है टेक रेस्ट, ठीक है, macavity क्या करता है, रेस्ट लेता है 1 मील अवे, 1 मील दूर, from the crime place, crime के जगह से 1 मील दूर macavity रेस्ट लेते रहता है, ठीक है। macavity क्या करते रहता है, रेस्ट लेते रहता है, और he is dash in doing complicated long division sums, या फिर वो कौन सा जो है ना, मतलब वह जो है क्या करते रहता है, वह जो है क्या चीज क्या रहता है, doing complicated long division sums, मतलब वो बहुत ही कठिन जो है लॉन्ग डिवीजन, लंबे मात्रा का जो है सम्स जो होते हैं, जोड़ घटाव गुना जो होता है उसमें बिजी रहता है, ठीक है। मतलब उसमें क्या रहता है, सॉरी उसमें क्या रहता है, तो वो एंगेज या बिजी रहता है, हम बोल ही दिए। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली यही बोला गया है कि macavity जो है, ठीक है, macavity एक तो सबसे पहली बात है 1 मील दूर ही रहता है क्राइम पैलेस, जहां पे वो क्राइम करता है उससे 1 मील दूर जाके वो रेस्ट कर रहा होता है, और वहां पे वो ऐसे बिजी अपने आप को शो करता है जैसे वो कोई बहुत लंबे सम्स को मल्टीप्लाई कर रहा होगा, ठीक है, गुना भाग कर रहा होगा। तो देख रहे हो कितना मतलब खतरनाक सा बिल्ली है, है ना। तो ये सब यहाँ पे Option number A correct answer हो जाएगी। अगले सवाल में बढ़ते हैं 18 नंबर, और इसमें यहाँ पे है T.S. Eliot receive the Nobel Prize in dash. T.S. Eliot ji को नोबेल प्राइज मिला था किस साल में, ठीक है, किस साल टी.एस. इलियट जी को नोबेल प्राइज मिला था? उनको मिला था 1948 में, याद रखिएगा option number A. Macavity can defy और disobey और challenge and break every law because he is, मतलब मैकविटी can defy और डिसओबे, मतलब वो जो है बेसिकली आज्ञा का पालन नहीं करता था, उसका उल्लंघन करता था मैकविटी, और challenge and break every law, ठीक है, और वो क्या करता था, हर लॉ को क्या करता था, चैलेंज करता था या फिर उसको तोड़ देता था, ठीक है, उसको ब्रेक कर देता था, because he is, क्योंकि वो क्या था, वो एक मास्टर क्रिमिनल था। मैकविटी क्या था, एक मास्टर क्रिमिनल था, या फिर नेपोलियन ऑफ क्राइम, वो नेपोलियन था, क्राइम करने में वो नेपोलियन था, ठीक है। तो यहाँ पे option number A correct answer हो जाएगा। देख रहे हो यहाँ पे लेखक जो थे टी.एस. इलियट जी, उस मैकविटी के बारे में, मैकविटी का कितनी अच्छाइयां लिख रहे हैं। मैकविटी तो यहाँ पे धन्य हो गया, दुनिया जान गई कि मैकविटी क्या था, कितना बड़ा क्रिमिनल था, ठीक है। चलो बिल्ली बेचारा सोच रहा होगा कि भाई साहब हम तो किताब पढ़ते नहीं है, यहाँ पे सब किताब में मेरा बुराई कर दिया है, अब क्या ही किया जाए। Whose eyes are sunken in, मतलब किसकी आंखें धसी हुई है, ठीक है। कोट is dusty, ठीक है, कोट जो है बहुत ही गंदा है। हेड is like dome, और उसकी जो है मतलब सिर जो है वो उठा हुआ है, ठीक है, सिर जो है उठा हुआ है, और मुंह से, माउथ से और या विस्कर्स जो बोलो, मूछ जिसको बोलते हैं, इज अनकॉम्ड, मतलब वो बिना कंघी का किया हुआ है। तो ऐसा किसके साथ हो रहा है, तो वो मैकविटी का ऐसा हुलिया था, ठीक है। मैकविटी का यहाँ पे हुलिया बताया जा रहा है कि मैकविटी कैसा दिखता था। चलिए आगे बढ़ते हैं, 21 नंबर क्वेश्चन पे आ जाते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे है मुंगो जेरी, याद रखिएगा मुंगो जेरी और ग्रिडल बॉन, ये सवाल पिछले बार पूछा जा चुका है, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन को अक्सर छोड़ देते हैं स्टूडेंट। मुंगो जेरी एंड ग्रिडल बॉन, ठीक है, पढ़ने यहाँ पे देख रहे हो मुंगो जेरी, ठीक है, मुंगो जेरी और ग्रिडल बॉन, ठीक है, are the notorious cat that are the agent of. Notorious मतलब कुख्तियात बिल्ली, मतलब एकदम सातिर वो बिल्ली है। मुंगो जेरी और Griddlebone are the notorious cat that are the agent of, वो किसका एजेंट था? ये दो कैट जो है ये दोनों बिल्ली का नाम है, ठीक है, ये जो है मुंगो जेरी और दूसरा ग्रिडल बॉन, ये दोनों जो है किसका एजेंट था, ठीक है, किसका एजेंट के रूप में काम करता था? तो ये दोनों एजेंट था किसका? ये मैकविटी का एजेंट था, ये सीबीआई और आरबीआई और बैंक का एजेंट नहीं था, ठीक है। तो ये मैकविटी एक बिल्ली है, ये किसका है? ये मॉन्स्टर बिल्ली है, सबका एकदम ये हेड है, और इसके अंदर काम करने वाला मुंगो जेरी और ग्रिडल बॉन सब सूचना ला के देता था कि साहब भैया ये हो रहा है भाई साहब। तो यहाँ पे ये भाई की तरह एकदम था, और इसके दो चेला चपाटी, बस ये दोनों, ठीक है। चलो तो यहाँ पे देख रहे हो बिल्ली भी अपना अपना दो अपना एजेंट रखता है। और आगे बढ़ते हैं, The dash had been perplexed when the crime was discovered, ठीक है, मतलब कौन हैरान हो जाए, यहाँ पे परप्लेक्स्ड का मतलब हैरान, ठीक है, कौन हैरान रह गए क्राइम को डिस्कवर करके, खोज के, ठीक है, क्राइम को डिस्कवर करके। तो देखो स्कॉटलैंड का ये जो है ना, स्कॉटलैंड यार्ड जो है यहाँ पे पुलिस, लंदन का पुलिस का जो है हेडक्वार्टर जो है, ये दंग रह गए, हैरान रह गए क्राइम को डिस्कवर करके पाके ऐसा, ठीक है, एक बिल्ली ऐसा करता था। आगे बढ़ते हैं, 23 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। 23 नंबर क्वेश्चन में है Macavity is find in dash shape, ठीक है, Macavity is find in dash shape. तो बेसिकली यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे डेथ, ठीक है, डेथ। यहाँ पे कुछ ऐसे इंटेलिजेंट बच्चे होंगे जो कि इसको फ्रेंड बोल रहे होंगे, इसको फ्रेंड पढ़ रहे होंगे, FIEND है, फाइंड यानी डेथ, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, चलो तो यहाँ पे जो है फाइंड यानी यहाँ पे बोला गया है डेथ, ठीक है। देखो Macavity is find in a dash shape, तो वो हो जाएगा फीलाइन शेप। फीलाइन का मतलब क्या है, बिल्ली, ठीक है, बिल्ली की तरह, बिल्ली के आकार में ये जो था मैकाविटी क्या था, वो फाइंड था, ठीक है, दैत्य था, ठीक है, बिल्ली के आकार में वो दैत्य था, इतना वो खतरनाक बिल्ली था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है, फीलाइन, इसका मतलब होता है बिल्ली के आकार का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखो Mungo Jerry and Griddlebone are also dash. Mungo Jerry and Griddlebone are क्या थे, ठीक है, मुंगो जेरी और ग्रिडलबॉन क्या थे। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो होप सो आप लोग को समझ में आ रहा होगा। मुंगो जेरी और ग्रेडलबॉन are also, Mungo Jerry और ग्रेडलबॉन क्या था, एक तो सबसे पहले बात ये तो मैकाविटी का एजेंट था, ये दोनों बिल्ली था, ये दोनों एजेंट था किसका, मैकाविटी एक शातिर बिल्ली जो है मैकाविटी उसका एजेंट था, और ये दोनों भी खुद एक बिल्ली था, ठीक है, लेकिन ये दोनों किसके अंदर काम करता था, मैकाविटी के अंदर काम करता था, ठीक है। आगे चलते हैं, 25 नंबर क्वेश्चन देखिए, Macavity is and dash. Macavity के पास क्या था, आउटलॉ था, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, T S Eliot is a dash poet. T S Eliot जो है ये मतलब किस सेंचुरी के कवि हैं, तो ये जो थे कब 20th century के कवि थे, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, 20th याद रखिएगा Macavity is found on the scene of crime, ठीक है। मैकाविटी जो है मतलब अपने क्राइम के सीन पर कितनी बार पाया जाता था, ट्वाइस या थ्राइस या फिर ऑफ्टन, ऑलवेज, नेवर, ओकेजनली। मतलब अपने सीन पे वो दो बार पाया जाता था, ठीक है, या फिर हर हमेशा पाया जाता था, या कभी नहीं, या फिर कभी कभी, ठीक है। तो वो अपने क्राइम के सीन पे कभी नहीं पाया जाता था, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। Macavity is never on the scene of crime, option number यहाँ पे सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाने वाली है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, लेकिन अगला क्वेश्चन हमारे सामने है नहीं, तो फिलहाल के लिए बस पूरा क्वेश्चन आपका यहीं पे समाप्त होता है, ठीक है। और आप लोग हमें नीचे कमेंट करके जरूर से बताइएगा कि आप लोग को कितना यहाँ पे ये क्लास समझ में आया होगा, ठीक है। कमेंट आप हमें जरूर करके बताइएगा। और आगे जो है इंग्लिश का और सारा क्लास कंटिन्यू लगातार भी किया जाए, इसको खत्म कर दिया जाए, बस कुछ ही चैप्टर्स और बाकी है, 2-3 चैप्टर्स और बाकी है, नहीं तो पूरा आपका इंग्लिश 100 मार्क्स में जितना भी चीज पढ़ना था वो सब हम आपको करवा दिए हैं, ठीक है। अब बस स्टोरी ऑफ इंग्लिश बाकी है, वो भी हम आपको करवाई देने वाले हैं, तो निश्चिंत रहिए, अच्छे से आपकी पूरी तैयारी आपका यहाँ पे हम करवा दिए इंग्लिश का। और हिंदी का भी अब जो है गदखंड हो ही जगह है, पदखंड स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग को अगर ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो, ठीक है, तो इसको बाकी आप लोग ये सब कर लीजिएगा, लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे और होप सो, अगर नहीं किए हैं तो कर लीजिए, और बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि और सारे क्लासेस आपको मिलते रहे, ठीक है। बाकी देखो सिंपल सी बात है, एग्जाम में समय जो है बहुत ज्यादा ही कम बाकी है, ठीक है। एग्जाम में समय बहुत ही ज्यादा कम बाकी है, तो अब सिंपल सी बात है, अब अच्छे से तैयारी में लग जाओ, ठीक है, खुद से तैयारी करो। और नहीं होता है तो सिंपल सी बात है, हम लोग यहाँ से उम्मीद बैच भी लाए हैं, ठीक है, उम्मीद बैच लाए हैं एग्जाम के लिए। जिन लोग को नहीं पता है फिर से हम बता देते हैं, ये बैच स्पेशली एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया है। बोर्ड एग्जाम 2023 में आप लोग अगर एग्जाम देने वाले हैं तो उन लोग के लिए है, और जो लोग 24 में दे रहे हैं उन लोग के लिए अभी फिलहाल के लिए नहीं है, आप लोग के लिए कंप्लीट कोर्स ही आने वाली है, तो वहां से तब आप ले सकते हैं। बोर्ड एग्जाम 23 में अगर आप दे रहे हैं तो सिंपल सी बात है, आप ऐप पर एजुकेशन बाबा ऐप डाउनलोड करोगे और उस ऐप पर आपको ये बैच मिल जाएगा, ठीक है। कहाँ पे मिलेगा? एजुकेशन बाबा ऐप पे, जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप पर आपको कंप्लीट ये बैच मिलेगा, उसमें आपको ज्वाइन करेंगे, आपको ग्रुप में भी ऐड कर लिया जाएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में, और साथ ही साथ इसमें प्रॉपर आपको इंपॉर्टेंट जितने भी गेस्ट क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, उसका प्रॉपर पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है, पीडीएफ मिल जाएगा। साथ ही साथ जो भी इंपॉर्टेंट आपको क्लासेस की जरूरत होगी वो क्लासेस आपको मिलेगी वहां पे, ठीक है। और एग्जाम के लिए जो भी जरूरत होगा, जैसे मॉडल पेपर की, पिछले साल की क्वेश्चन पेपर की, टेस्ट सीरीज की, ठीक है, तो वो सारा चीज आपको इस बैच में मिल रहा होगा। मतलब ओवरऑल कंप्लीट जितना भी तैयारी है वो सारा चीज यहाँ पे करवाया जा रहा होगा। तो सिंपल सी बात है, अगर आपको ज्वाइन करनी है तो ये बैच के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके लिए जो आपको क्या करनी है, तो education Baba app download करके वहां से ज्वाइन कर लेना है। नहीं तो अगर और ज्यादा डिटेल में जानकारी चाहिए हो तो चैनल पे ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, या फिर आप सिंपल सी बात है इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, जानकारी सारा चीज दे दिया जाएगा। ठीक है, इस दोनों में से कोई भी नंबर पे कॉल कर लीजिएगा। ठीक है, कॉल कर लीजिएगा। अगर आपका कॉल वेटिंग पे आ रहा होगा तो आप फिर से दोबारा ट्राई कर लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि ज़्यादा स्टूडेंट एक ही समय पे कॉल कर रहे होते हैं। तो ये है, आप बाकी बैच अपना ज्वाइन करिए। 1 तारीख से आपका 1 दिसंबर से आपका जो है क्लासेस इसमें स्टार्ट हो रही है, 1 दिसंबर से ये बैच स्टार्ट हो रही है, उससे पहले एडमिशन ले लीजिए। और कोई भी चैप्टर में, ठीक है, अगर कोई भी चैप्टर की आपको जरूरत होगी इन डेप्थ पढ़ना, ठीक है, अगर लगता है कि ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, हालांकि इंपॉर्टेंट चैप्टर इसमें बताया जाएगा बैच में, और लगेगा कि भैया इस चैप्टर का हमको फुल अच्छे से डिटेल में पढ़ना है, जो आपका पुराना कोर्स था वो मेन कोर्स जो था, अगर आपको उसमें से वीडियो देखना होगा तो आप जब ये बैच ज्वाइन करोगे तो उसमें बोल देना कि भैया इस सब्जेक्ट में हमको अलाउ कर दीजिए, ये जो है हम उसका भी डिटेल में वीडियो देखना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको अलग से पेमेंट नहीं लगेगा। बस आप ज्वाइन कर रहे होंगे, आप ज्वाइन करने के बाद कॉल कर लीजिएगा, भैया हम उम्मीद बैच ज्वाइन कर लिए हैं, हमको सिंपल सी बात है, हमको ये चैप्टर हमको दे दीजिए, ठीक है, ये सब्जेक्ट हमको दे दीजिए, और तो उसके लिए आपको कोई एडिशनली फी नहीं लगेगी उस समय। ठीक है, चलिए, तो ये है। यस सर, पिछले जन्म से हम ज्वाइन हैं। <laughs> चलो ठीक है, चलो तो आज यहाँ पे हम लोग बस इतना ही रहने देते हैं, फिर हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में अच्छे से। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, टाटा बाय बाय।